Welcome back to World in 3 Minutes. आज हम आपको ले चलेंगे the heavenly islands of Maldives, एक ऐसी डेस्टिनेशन जो जानी जाती है अपनी नेचुरल रिदम के लिए, जहां लोग अपने स्ट्रेसफुल डेली रूटीन को पीछे छोड़कर unwind करने आते हैं। इंडिया से Maldives का फ्लाइंग टाइम 2 घंटे का है। Maldives का समय इंडिया से 30 मिनट पीछे है। Maldives में इंडियन टूरिस्ट को 90 डेज का वीजा ऑन अराइवल दिया जाता है, तो अपना पासपोर्ट जरूर कैरी करें। Maldives का पीक टूरिस्ट सीजन है नवंबर से अप्रैल के मंथ्स, जिस समय वेदर वार्म और रेन फ्री होता है। जून से अक्टूबर के समय जहां आप लेस क्राउड और अट्रैक्टिव प्राइसेस पाएंगे, वहीं शावर्स और लेस विजिबिलिटी एक हिंड्रेंस बन सकती है। चलिए आपको बताते हैं Maldives में काम आने वाली कुछ इंपॉर्टेंट traveling tips. Maldives में सिर्फ एक ही होटल बुक करें जो ऑल इंक्लूसिव सर्विसेज प्रोवाइड करे, क्योंकि होटल ट्रांसफर्स काफी महंगे और हेक्टिक साबित हो सकते हैं। Maldives में ज्यादातर होटल्स का अपना प्राइवेट आइसोलेटेड आइलैंड है, तो फूड ऑप्शंस फ्लेक्सिबल हों ऐसा जरूरी नहीं है। वाटर रेजिस्टेंट कैमरास और फोन कवर्स ले जाना न भूलें। Maldives में हिडन कॉस्ट और टैक्सेस का ध्यान जरूर रखें। ऐसे ही काफी सारी हेल्पफुल टिप्स आप पा सकते हैं अंत की फैक्ट शीट में। Maldives की कोई भी ट्रिप आपके होटल्स के चयन पर निर्भर करती है और होटल सर्विसेज आपके Maldives एक्सपीरियंस को बना या बिगाड़ सकता है। इसलिए हम आपको सजेस्ट करना चाहते हैं Maldives के टॉप 6 luxury hotels जो अपनी स्पेशल ऑफरिंग्स के लिए वर्ल्ड फेमस बन चुके हैं। The Nautilus Beach and Ocean Houses एक कंप्लीट रिजॉर्ट एक्सपीरियंस देता है with a private island home, water sports और एक आउटडोर पूल। सोनीवा जेनी एक प्राइवेट लगून में स्थित है जहां वाटर स्लाइड्स और प्राइवेट पूल्स के अलावा no news no shoes policy लागू है। Kuramathi एक क्विंटेसेंशियल मालदीवियन एक्सपीरियंस प्रोवाइड करते हैं विद आउटडोर सनबेड्स और lush vegetation. Four Season Hotels Maldives में एक one of a kind under water deep flight submarine experience provide करता है। कॉनराड होटल का the मुर्राका स्वीट एक 2 लेवल अंडर वाटर रेजिडेंस है जो आपको ओशन के व्यूज और मरीन लाइफ के साथ रहने का अद्भुत एहसास देता है। सेंट रीजिस का private island escape Dhaalu atoll पर स्थित है जो अपने वर्ल्ड क्लास इरीडियम स्पा के लिए मशहूर है। होटल्स के बाद अब हम जानते हैं कि Maldives में कौन से एक्सपीरियंसेस आपको अंडरटेक करने चाहिए। Of course spa treatment, स्नॉर्कलिंग और डाइविंग, बा अटोल के रात को चमकने वाले बायोल्यूमिनेसेंट बीच देखें, सबमरीन राइड लें, पैडल बोर्डिंग करें, आइलैंड हॉपिंग करते समय सीनिक फ्लाइट लें, अंडर वाटर डाइनिंग का मजा लें ईथा अंडरसी रेस्टोरेंट में, capital city Male का टूर लें और लास्टली विजिट करें बंधारा किल्ही लेक। Maldives में यह डिशेस आपको ट्राई करनी चाहिए। बिस कीमिया, गुरुडिया fish soup, मास हुनी fish salad, बोशी मशूनी banana flower salad, गोल्हा fish snack, sago बिंडीबाई जो कि साबुदाना पुडिंग है, क्यूली बोआकीबा, अलूवी बाओकीबा और बानबू गेयो हैरिसा। Maldives से आप यह सारी चीजें सोवेनियर्स के तौर पर ला सकते हैं। Maldivian mats, sarongs, coconut related products, homemade necklaces, donis जो कि मिनिएचर सेलबोट्स हैं, स्कार्फ्स, फिश प्रोडक्ट्स, लैक्वर पेन्स और फाइनली स्विम वेयर। चलिए हम आपको बताते हैं Maldives के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। Maldives करीब 1200 आइलैंड्स को मिलकर बना है, जिनमें से कुछ पर तो ह्यूमंस रहते तक नहीं और कुछ ग्लोबल वार्मिंग के कारण गायब तक हो रहे हैं। Maldives के बीचेस क्वार्ट्ज नहीं कोरल से बने हैं, जिसके कारण वे वर्ल्ड के 5% सबसे रेयरेस्ट बीचेस में से है। Maldives में अल्कोहल का सेवन सिर्फ होटल्स और रिजॉर्ट्स में ही अलाउड है, इसलिए टूरिस्ट को सावधान किया जाता है कि किसी भी प्रकार की लिकर Maldives में ना ले जाएं। इस फैक्ट शीट का स्क्रीनशॉट लेना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको इस वीडियो ने Maldives जाने के लिए इंस्पायर किया है तो बुकिंग्स की जानकारी के लिए हमें फेसबुक पर एक मैसेज ड्रॉप करें, जिसकी डिटेल्स आपके स्क्रीन पर है। Netsaar की मोस्ट पॉपुलर वीडियोस देखने के लिए आप स्क्रीन पर दिख रही लिंक्स पर क्लिक कर सकते हैं। I am sure आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Netsaar की ओर से thank you.